हेलो स्टूडेंट्स, आज हम class 1st में आपको पाठ 6 पढ़ाएँगे, जिसका शीर्षक है नन्हा खरगोश। बच्चों, इस कहानी में एक खरगोश है और वो खरगोश बच्चों के साथ स्कूल पहुँच जाता है और स्कूल पहुँच करके उसे तरह-तरह के किताबों में अलग-अलग तरीके के चित्र देखने को मिलते हैं। उसे रंग बिरंगों रंग बिरंगे चित्रों वाली किताब देखने को मिलती है। उस चित्र में लोमड़ी, शेर, हाथी, भालू इत्यादि के चित्र बने हुए थे और वो स्कूल जाने की बात को जंगल में आकर के अपने मित्रों से शेयर करता है और उसके मित्र उसकी बातों को सुन करके खुश होते हैं। तो आइए पढ़ते हैं। देखिए, प्रस्तुत कहानी में प्रस्तुत कहानी एक छोटे से खरगोश की है जो अपने मन में पढ़ने की उमंग, उमंग मीन्स होता उत्साह, उमंग लिए बच्चों के पीछे जाता है। आइए पढ़ते हैं आगे क्या हुआ। देखिए, एक था नन्हा खरगोश, उसका नाम था चिंटू। एक दिन सुबह सुबह वह उठा और घूमने निकल पड़ा। रास्ते में उसने बहुत से छोटे-छोटे बच्चों को देखा। वे नहा धोकर सुंदर कपड़े पहनकर कंधे पर बस्ता टांगे कहीं जा रहे थे। तो बच्चों, खरगोश का क्या नाम था? चिंटू। और एक दिन की बात है कि वो घूमने टहलने निकला हुआ था और उसे रास्ते में कुछ बच्चे कहीं जाते हुए दिखाई दिए और वो ये नहीं जानता था कि ये बच्चे कहाँ जा रहे हैं। केवल उन बच्चों को जाते हुए देख करके वो भी उनके पीछे पीछे चल दिया। देखिए आगे क्या हुआ। खरगोश को यह बहुत अच्छा लगा, वह भी चुपचाप उनके पीछे पीछे चल दिया। यानी बच्चों को जब वो बस्ता टांग करके कहीं जाते हुए देखा तो ये देख करके खरगोश को अच्छा लगा और वो भी बच्चों के साथ साथ चल दिया। अब देखिए, बच्चे एक स्कूल में पहुंचे, चिंटू भी वहां आ पहुंचा। उसे देखते ही सारे बच्चे प्रसन्न हो गए। अभी देखिए, जैसे आप लोगों के बीच ही अगर कोई जानवर आ जाए, जैसे चूहा है, खरगोश है, तो उसको देखने के लिए आपके अंदर जिज्ञासा उत्पन्न होती है। सब लोग उसे देखने के लिए दौड़ते हैं या सब उसे देख करके प्रसन्न होते हैं। तो उसी तरह से उस स्कूल में भी खरगोश को देख करके जब ये बच्चों के साथ स्कूल पहुँचा तो सभी बच्चे उसे देख करके बहुत प्रसन्न हुए। अब देखिए, अध्यापक जी कक्षा में पढ़ाने आए, नन्हे चिंटू को देखते ही बोले, अरे नन्हे खरगोश, तुम भी पढ़ोगे? चिंटू ने गर्दन हिलाकर कहा हाँ। अध्यापक जी ने उसे रंग बिरंगे चित्रों वाली सुंदर सी किताब दी। जैसे जब ये बच्चों के साथ क्लासरूम में पहुँच गया और जब अध्यापक पढ़ाने आए तो उन्हें भी चिंटू को देख करके आश्चर्य हुआ कि अरे ये खरगोश खरगोश मतलब जानवर है ना तो जानवर को देख करके उन्हें आश्चर्य हुआ कि क्या ये भी पढ़ेगा? तो इस चीज को वो चिंटू से पूछते हैं कि अरे नन्हे खरगोश, क्या तुम भी पढ़ना चाहते हो? तो चिंटू उनकी बातों का उत्तर देता है, कहता हाँ मुझे भी पढ़ना है। और अध्यापक जी उसे तमाम रंग बिरंगे चित्रों वाली सुंदर सी किताब देते हैं। और नन्हे चिंटू को देख, ये देखिए, चिंटू बड़े मजे से किताब में बने हाथी, शेर, भालू, लोमड़ी आदि के चित्रों को देखता रहा। जब बच्चों की छुट्टी हुई तो वह जंगल में अपने घर की ओर चल दिया। जैसे आप लोगों की किताब में भी तमाम जानवरों के चित्र बने हुए होते हैं, जैसे हाथी, लोमड़ी, शेर, चीता इत्यादि के चित्र बने हुए हैं। तो इन इस तरह के चित्रों को किताब में देख करके वो बहुत खुश हुआ और पूरा दिन उन्हीं बच्चों के बीच में वो बिताया और खूब आनंद लिया। और जब करा जब बच्चों की छुट्टी हुई तो वह जंगल में अपने घर की ओर चल दिया। यानी बच्चे जब निकले क्लास से बाहर, स्कूल से निकले, तो वो भी उनके साथ निकला और चूंकि जंगल ही उसका घर था इसलिए वो जंगल की तरफ चल दिया। अब जंगल में आकर के वो सारी घटनाओं का जिक्र अपने मित्रों से करता है। घटनाओं का मतलब वो बताता है कि स्कूल हम कैसे गए, स्कूल में हमारे साथ क्या हुआ, यानी ये सारी चीज़ें जो जो बातें उसके साथ घटित हुई थी या जिन जिन बातों को, जिन जिन चीज़ों को वो देखा था, सब अपने मित्रों से वो शेयर किया। देखिए, जंगल में आकर उसने रंग बिरंगे चित्रों वाली किताब सबको दिखाई। हाथी, शेर, भालू, लोमड़ी और मोर सबने अपने अपने चित्र देखे। और जो किताब मास्टर साहब उसको दिए थे, अध्यापक जी ने उसे दिया था, वो किताब ले आया और उसमें जो हाथी, लोमड़ी, शेर, भालू, मोर इत्यादि का चित्र बना हुआ था, उसने सबको चित्रों को दिखाया और जब सभी ने अपना अपना चित्र देखा तो सारे खुशी से उछलने लगे। तो बच्चों, इसी के साथ ये पाठ समाप्त हुआ। इसको आप पढ़िएगा। धन्यवाद।